Bihar में सियासत तेज है। तेजस्वी यादव लगातार एनडीए और भारतीय जनता पार्टी पर हमलावर हैं, एनडीए के बड़े बड़े नेताओं पर हमलावर हैं और इसी बीच तेजस्वी यादव ने कुछ ऐसा बोल दिया है जो एनडीए, भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार सबका होश उड़ा देगा। पूरी खबर क्या है हम आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे खड़े हैं विशाल। आइए अब हम आपको बताते हैं कि तेजस्वी यादव ने ऐसा क्या बोल दिया है जो एनडीए, भाजपा और नीतीश कुमार तीनों का होश उड़ा देगा। तो दरअसल तेजस्वी यादव ने मीडिया से बातचीत करते हुए नीतीश कुमार पर एक बड़ा आरोप लगा दिया है और कह दिया है कि नीतीश कुमार के निर्देश पर ही वो लोकसभा चुनाव में इतनी मेहनत कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी को उखाड़ फेंकने के लिए काम कर रहे हैं। दरअसल तेजस्वी यादव मीडिया से बातचीत करते हुए कहते हैं कि वो नीतीश कुमार के निर्देश पर ही BJP से लड़ रहे हैं। उसके बाद वो कहते हैं कि नीतीश कुमार आज भी उनके साथ है और उनका आशीर्वाद उन्हें मिल रहा है। फिर आगे तेजस्वी यादव कहते हैं कि नीतीश जी ने कभी कहा था उनसे कि 2014 में भाजपा आई और 2024 में जाएगी और नीतीश जी भी यही चाहते थे और हम उन्हीं के अनुसार काम कर रहे हैं। अब आप समझिए कि तेजस्वी यादव लगातार एनडीए और भाजपा पर तो हमलावर थे ही, लेकिन नीतीश कुमार के ऊपर दिए गए उनका ये बयान जो है इतना वायरल हो रहा है और इतनी चर्चा हो रही है कि भाजपा और एनडीए की नींद तो उड़ेगी ही, साथ साथ नीतीश कुमार की भी नींद उड़ जाएगी। आगे तेजस्वी यादव कहते हैं कि नीतीश कुमार के आशीर्वाद से ही 2024 में हम BJP को उखाड़ के फेंक देंगे और हम जो है हर काम उन्हीं के निर्देश पर कर रहे हैं। अब आप समझिए और वो दौर को याद कीजिए जब नीतीश कुमार महागठबंधन में थे और बार-बार भारतीय जनता पार्टी और एनडीए पर हमला करते थे और आरोप लगाते थे, और अब जब नीतीश कुमार एनडीए के साथ चले गए हैं, महागठबंधन को छोड़ दिए हैं, तब उनकी पुरानी बातों को याद करके तेजस्वी यादव हमला कर रहे हैं और कह रहे हैं कि नीतीश कुमार ही चाहते थे कि भारतीय जनता पार्टी को 2024 में उखाड़ फेंका जाए और इसीलिए हम उन्हीं के निर्देश पर काम कर रहे हैं, उनका आशीर्वाद हमको मिल रहा है। जब मीडिया उनसे प्रधानमंत्री के द्वारा पटना में और वाराणसी में किए गए रोड शो के बारे में पूछती है तो तेजस्वी यादव कहते हैं कि पीएम रोड शो करके रोड पर लोड बढ़ा रहे हैं, महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी का हाल बुरा है, जितना शो करना है कर लें, कोई फायदा नहीं होगा। तेजस्वी यादव लगातार भारतीय जनता पार्टी, एनडीए और नीतीश कुमार के बड़े बड़े नेताओं पर हमला कर रहे हैं, लगातार हमलावर रहे हैं और लगातार परेशानियों में होते हुए भी, दर्द में होते हुए भी जनसभा संबोधित कर रहे हैं, लोगों से बातचीत कर रहे हैं, रैलियां कर रहे हैं और उसके बाद ये दावा कर रहे हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव में महागठबंधन जो है बिहार से भाजपा को उखाड़ करके फेंक देगी। अब इन दावों में कितनी सच्चाई है और नीतीश कुमार का कितना समर्थन तेजस्वी यादव को मिल रहा है, ये तो वक्त बताएगा। बाकी इस चीज को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक भेजते रहिएगा और ये जरूर सोचिएगा कि आखिर नीतीश कुमार का साथ जो है तेजस्वी यादव को कैसे मिल सकता है और क्या किसी आदमी के पलटी मार जाने के पहले और बाद के चीजों को एक साथ जोड़ करके ऐसे हमला करना कितना राजनीति में कितना जायज है। बाकी इस चीज को लेकर के आप क्या विचार रखते हैं, अपना पक्ष जरूर हम तक भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।